ग्याता धर्मकथांग सुत्र में तीर्थंकर गोत्र उपारजन के 20 बोल की आराधना परमात्मा ने फर्माई है जिस 20 बोल को हम सामाई का दिछे अवश्यक और ज्यान दर्शन चारीत रत्रय रत्न से की ट्रीक से हम समझ सकते है पहला अवश्यक सामाई का होता है जिसमें हम पंच परमेश्टी आने नवकार मंत्र से शुरुवात करते है तो तीर्थंकर गोत्र के 20 बोल में पहले 5 बोल भी जो यह है कि पहला बोल अरिहंत भगवान के गुन किर्तन करता हुआ जियू उत्कृष्ट रसायन आवे कर्मों की कोडी खपावे तो तीर्थंकर गोत्र का बंध होवे नमबर दो सिद्ध भगवान के गुन किर्तन करने से नमबर तीन आचार्य भगवंत के गुन किर्तन करने से नमबर चार उपाध्धायजी के गुन किर्तन करने से नमबर पाँच स्तवीर रुद्ध मुनी के गुन किर्तन करने से दुसरा आवश्यक चोविस्तव जिसमें स्तुति की जाती है इसमें दो बोलाते हैं छटा बोल तपस्वी के गुनगान करने से सात्वा बोल चतुर्वित संग को साता शांती समाधी देने से तिसरा आवश्यक वन्दना इसके इसमें दो बोलाते हैं आत्वा विने करने से और विने के जगन्य सात मध्यम दस उतकुरुष्ट एकसो चोवतिस भेद प्रकार बताये हैं नववा बोल है वयाव रत्य यानि दस प्रकार की सेवा करने से चोथा आवश्यक प्रतिकमन है इसमें भी तीन बोलाते हैं दसवा बोल दान अभय दान सुपात्र दान देना ग्यारहवा बोल कालो काल आवश्यक करने से पाच्वा आवश्यक कार्यो सर्गा का है इसमें एक बोलाता है बारहवा शूब ध्यान ध्याने से छट्टा प्रत्य यान आवश्यक है इसमें दो बोलाते हैं चवदा हुआ तेरह हुआ लिये हुए ब्रत्य प्रत्य ख्यान निर्मल पालने से चवदा हुआ बारह प्रकार की निर्जरा तप के करने से ये छे आवश्यक के बोल हुए अब ग्यान से पन्रहवा बोल सीखे हुए ज्यान को बार बार फेरने से सोलावा बोल नया अपुर्व तत्व ज्यान सीखने से सत्रहवा बोल सुत्र सिध्धान तकी सेवा भक्ती करने से अब दर्शन में अट्रहवा बोल मिध्यात्व नाश तथा समकित उद्योट करने से उन्निसवा समकित निर्मल पालने से चारित्र आराधना में बीसवा बोल अश्ट प्रवचन माता की आराधना से ऐसे बीस बोल जो सामाईक के छे आवश्यक और ज्यान दर्शन चारित्र में जोड़कर ये एक ट्रिक बनाई गई है तो इसमें 20 बोल की आराधना आ जाती है, ऐसे क्रम इसमें सीधा नहीं है, क्रम हमने ट्रिक के हिसाब से बनाया है, तो यह तिर्थंकर गोत्र उपारजन के 20 बोल फर्माए हुए है, सेवम भनते, सेवम भनते, यह ट्रिक परम पुज्य सुबोधी जिमार साब ने बनाई तो यह तो यही जिज जिस बनाई